बेटे की चाहत में Ek Maa Ne अपनी तीसरी बेटी को पानी में डुबाकर मौत के घाट उतार दिया। अपने पैदा होने वाली औलाद को हर माँ बहुत प्यार करती है, चाहे वो बच्चा हो या बच्ची। पैदाइश के बाद बच्चों को हमेशा प्यार से रखा जाता है, लेकिन सोचिए अगर माँ ही उस बच्चे की जान ले ले तो इससे बड़ी दुख की बात और क्या होगी। ऐसा ही मामला महाराष्ट्र के बारामती से सामने आया है, जहां एक औरत पर आरोप है कि उसने अपने ही 1.5 महीने की बच्ची को पानी में इसलिए डुबोकर मार दिया क्योंकि वो लड़की नहीं चाहती थी, बल्कि उसे लड़का चाहिए था। बारामती पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक महिला ने अपने बयान में कहा कि वो तंग आ गई थी कि उसकी तीसरी औलाद भी बेटी है। वो उम्मीद कर रही थी कि इस बार उसको एक लड़का होगा। तीसरी बार लड़की पैदा होने से उसे गुस्सा आया और उसने उसे मार दिया। पुलिस ने इस मां के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। अब पुलिस आगे की जांच में जुटी हुई है। आपको बता दें कि 2014 में देश के women and child development minister Maneka Gandhi ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि हर रोज देश में 2000 बच्चियां या तो माओ के पेट में ही मार दी जाती हैं या फिर पैदा होने के बाद उन्हें मार दिया जाता है। और आपको बता दें, देश में सन 2011 के मुताबिक मेल और फीमेल चाइल्ड सेक्स रेशियो में काफी फर्क है, यानी देश में 1000 लड़कों पर सिर्फ 914 लड़कियां पाई जाती हैं। और अगर देश में किसी तरह का पॉपुलेशन ला लाया गया तो लड़के और लड़कियों की पैदाइश का ये फासला और बढ़ सकता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इतने अहम मसले पर हमारे देश का मीडिया और देश के पढ़े लिखे लोग बहस नहीं करना चाहते। पर आपको बता दें कि कुरान ने आज से 1400 साल पहले इस मामले पर बहस की, क्योंकि उस दौर में भी लड़कियों को जिंदा दफनाया जाता था, जिस पर कुरान सूरह तकवीर आयत नंबर 8 में कहा कि क़यामत में जब जिंदा गाड़ी लड़कियों से सवाल किया जाएगा कि किस गुनाह की वजह से कत्ल की गई, और कुरान ने सूरह अनाम आयत नंबर 151 में बताया है कि गरीबी की वजह से अपनी औलाद को कत्ल ना करो। इस्लाम ही वो मज़हब है जिसने लड़कियों के कत्ल के खिलाफ आवाज़ उठाई थी, लेकिन आज लोग खुद इस्लाम में औरतों के मर्तबे को लेकर सवाल उठाते हैं। आज दुनिया में पाए जाने वाले सारे प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन अगर कहीं मिल सकता है तो दामन इस्लाम में मिल सकता है। अगर एक इंसान आखिरत और क़यामत के दिन पे यकीन रखे तभी आखिरत में जवाब देने के डर से इस दुनिया में गुनाहों से बच सकता है।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।